जम्मु कश्मीर के पुलवामा में पढ़गाम पोरा गाउं में बुद्वार रात से चल रही मुटबेड में दो आतंकियों को मार गिराया गया है जबकि कुछ अन्य आतंकियों के साथ सैना की मुटबेड अभी भी जारी है CRPF के सूत्रों के मुताबिक इस इलाके में अभी भी चार से पाच आतंकी मौजूद है CRPF के मुताबिक इस मुटबेड में मारे गए आतंकियों की पहचान लशकर तयाबा के जहांगीर एहमत गनी के रूप में की गई है जबकि दूसरे आतंकी की पहचान मौँद शफी शेर गुजारी के रूप में हुई है बहराल आपको बता दें कि बुदवार रात को पुलवामा के पटगाम पूरा में कुछ आतंकियों के होने की सूचना मिली थी जिसके बाद CRPF, सैना और जम्मो कश्मीर पुलिस ने एक जॉइंट ऑपरेशन के तहत पूरे इलाके को घेर लिया जिसके बाद खुद को घिरता देक आतंकियों ने सैना के उपर गोली बारी शुरू कर दी जिसमें दो आतंकियों को धीर कर दिया गया है इससे पहले रविवार को भी जम्मो कश्मीर के त्राल इलाके में सुरक्षबलों और आतंकवादियों के बीच मुटबेड में एक जवान शहीद हो गया था जबकि सुरक्षबलों द्वारा की गई जवाबिक कारवाई में दो आतंकियों को मार गिराय गया था